19 मई 2023 अर्थात आज ही के दिन बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से एक अधिसूचना जारी करके नियमावली जारी की गई है कि कौन बिहार के सातवें चरण की भर्ती में आवेदन कर पाएगा। उसके लिए यद्यपि नियमावली पहले से बना दी गई थी, फिर भी उसमें कुछ विशेष प्रावधान किए गए हैं। ये विशेष प्रावधान क्या है मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। नमस्ते, मेरा नाम है अवधेश विद्यालंकार। आप लोग देखना आरंभ कर चुके हैं teachers adda के यूट्यूब मंच को, और ये अधिसूचना जो है शिक्षा विभाग बिहार पटना द्वारा जारी की गई है। इसमें आप लोगों को बताया गया है कि वैसे तो नियमावली 2023 की पहले से जारी कर दी गई थी, परंतु आप लोगों को कुछ विशेष शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता धारण करना होगा जो कि अब समय समय पर निर्धारित की जाएंगी। तो ये इस वाली भर्ती के लिए नियमावली जारी कर दी गई है। मैं आप लोगों को बात करूं, यहाँ चार तरह के अध्यापकों के लिए नियमावली जारी की गई है। एक से पांच के लिए, छह से आठ तक की कक्षा का अध्यापक बनने के लिए, और नौ दस कक्षा के लिए, और ग्यारह से बारह कक्षा के लिए। चार तरह के अध्यापक जो है उनके लिए वैकेंसी निकलेगी। और इसी के साथ साथ आपको एक विशेष अध्यापक जो बनाए जाएंगे, विशेष अध्यापकों के लिए इन्हीं संवर्गों में, इन्हीं एक से पाँच, छह से आठ, नौ से दस, ग्यारह बारह कक्षाओं के जो अध्यापक बनेंगे उनमें विशेष अध्यापक भी कुछ रहेंगे, उनके लिए भी नियमावली जारी कर दी गई है। तो चलिए देखते हैं, हम लोग सीधा सीधा आगे बढ़ते हैं। वैसे तो बारह पेज का नोटिफिकेशन पूरा पूरा ये दिया है इन्होंने, लेकिन बारह पेज, पेज के नोटिस में जो है वो सबसे पहले ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा के लिए हम लोग बात करते हैं। ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा का अर्थात पीजीटी अध्यापक कोई बनना चाहता है तो उसे पोस्ट ग्रेजुएशन उसने न्यूनतम 50% अंकों के साथ किया हुआ हो और इसके साथ उसने बीएड किया हुआ हो, ठीक है। ये एक न्यूनतम जान अर्हता है। पर अगर आप लोगों ने एनसीटी मान्यता प्राप्त जो किसी जो विशेष मान्यता वाले विद्यालय होते हैं उनसे भी अगर आप लोगों ने पैंतालीस पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ पोस्ट ग्रेजुएशन किया है और बीएड किया है तो भी आप लोग जो है इसमें आवेदन कर पाओगे। लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा कि न्यूनतम अर्हता जो है वो 50% अंकों के साथ बीएड है सभी विषयों के लिए। अगर आप लोगों को फिजिक्स का अध्यापक बनना है तो फिजिक्स में 50% अंकों के साथ आपका मास्टर्स होना चाहिए, ठीक है, और उसके साथ आप लोगों को बीएड हो, आपका होना चाहिए। ये सामान्य नियम हुआ। और इसी तरह से कंप्यूटर के लिए एक अलग से बताया गया कि 50% अंकों के साथ आप लोगों को आ, किसी भी संस्थान या विश्वविद्यालय से आपने DOEACC का जो ए ग्रेड का आपका सर्टिफिकेट है वो, उसके साथ साथ आपने किसी भी विषय में स्नातकोत्तर किया हो, पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी विषय से करके आपने DOEACC का सर्टिफिकेट आपके पास हो ए ग्रेड के साथ, तो आप लोग इसमें आवेदन कर पाओगे। या फिर आप लोगों ने बी या बीटेक किया हुआ हो और ए आई सी टी की जो मान्यता आप लोगों के पास है तो आप लोगों ने इसमें आवेदन कर पाओगे। ये सामान्य जानकारियां हैं, इसमें पचास प्रतिशत अंकों की बाध्यता जो है वो नहीं है बीएड, बीटेक या बीई वालों के लिए, ठीक है। इसी तरह की जो आगे इन्होंने बताया कि ग्यारहवीं बारहवीं का जो कृषि शिक्षक होगा उसके लिए भी न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ उसने कृषि उद्यान में स्नातक तथा स्नातकोत्तर योग्यता जो है उसने की हुई हो तो भी वो आवेदन कर पाएगा। ठीक है, ग्यारहवीं बारहवीं का जो संगीत विषय का अध्यापक होगा उसके लिए बीएड की अनिवार्यता नहीं है। पचास प्रतिशत अंकों के साथ उसने विश्व किसी भी विश्वविद्यालय से संगीत में पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ हो तो वो आवेदन कर पाएगा। हम बात करते हैं, ये बात हुई पोस्ट ग्रेजुएशन की पचास प्रतिशत और बीएड के अंकों के साथ। इसके अतिरिक्त आप लोगों को जो नाइन्थ टेंथ का अध्यापक होगा सामान्य विषय की, मैं विशेष विषयों की बात नहीं कर रहा हूँ, सामान्य विषयों की बात करने हैं। सामान्य विषयों में जो है वो नौ से दस के अध्यापक के लिए कहा गया है कि उसने ग्रेजुएशन में या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में किसी भी एक उसमें जो है उसने 50 प्रतिशत अंक धारण किए। मान लिया किसी ने स्नातक किया और स्नातक में उसके 45 प्रतिशत अंक रह गए और फिर उसने पोस्ट ग्रेजुएशन किया, इसमें 50 हो गए, तो भी वो आवेदन कर पाएगा। ठीक है, मतलब 50 प्रतिशत ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में किसी में भी हो और इसके साथ उसने बीएड किया हुआ हो, ये ये आप लोगों के लिए कॉमन नियम है। बाकी 50 की जगह 45 प्रतिशत का भी नियम है, लेकिन वो एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विशेष संस्था से आपने किया हो और उसके साथ साथ बीएड किया हुआ हो। इसी तरह से फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए नाइन टेंथ के लिए बताया गया है कि आप लोगों ने शारीरिक शिक्षा जो है वो उसके साथ 50 प्रतिशत अंकों में आप लोगों ने ग्रेजुएशन किया हुआ हो, यहाँ बीएड की अनिवार्यता नहीं है। और इसी तरह से आप लोगों को फिजिकल एजुकेशन के बाद हम बात करें कि अगला जो आपको बताया गया है यहाँ पर संगीत में भी 50 प्रतिशत अंकों के साथ आप लोगों ने ग्रेजुएशन जो है वो संगीत के साथ किया हुआ हो। ललित कला के लिए बताया गया है, ललित कला विषय के लिए भी आप लोगों को 50 प्रतिशत अंकों के साथ आपने ललित कला विषय में ग्रेजुएशन किया हुआ हो तो आप आवेदन कर पाओगे। नृत्य में भी यही कहा, 50 प्रतिशत अंकों के साथ ग्रेजुएशन में आप लोगों के पास नृत्य शिक्षा आपने लिया गया हो, लिया हुआ हो। ठीक है, विशेष अध्यापकों की बात कर रहे थे। कुछ विशेष विद्यालय जो हैं वो बिहार सरकार के अंतर्गत हैं। बिहार सरकार के विशेष विद्यालय का अध्यापक अगर आपको बनना है तो उसके लिए 50 प्रतिशत अंक आप लोगों के पास होने चाहिए ग्रेजुएशन में। और इसी के साथ साथ आप लोगों को जो, वो जो विशेष विद्यालय है वो भारतीय पुनर्वास परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से विशेष शिक्षा जो उनके लिए अलग से होती है उसमें आप लोगों ने बीएड किया हुआ हो। ठीक है, तो वो बीएड भी आप लोगों का वहां से पुनर्वास परिषद के वैध सीआरआर नंबर वाला होना चाहिए। ठीक है, तो विशेष शिक्षा क्या है और विशेष अध्यापक कौन होंगे इसके लिए मैं अलग से आप लोगों के लिए वीडियो कर दूंगा। इसके अतिरिक्त हम लोग बात करें कि जो नाइन्थ टेंथ का जो अध्यापक होगा, अच्छा यहाँ नाइन्थ टेंथ का जो अध्यापक होगा इसमें आ, कुछ विशेष आ, कुछ आ, विषय बता दिए गए हैं कि यहाँ गणित का अध्यापक होगा, साइंस का अध्यापक होगा, सोशल साइंस का अध्यापक होगा और किसी भाषा का अध्यापक होगा। उनके लिए ग्रुप बना दिए गए हैं कि किस किस विषय का क्या क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए। जैसे गणित का जो कॉम्बिनेशन बताया गया है, गणित में अध्यापक वो बन सकता है नाइन टेंथ के कक्षा को पढ़ाने के लिए जिसने गणित के साथ physics, electronics, computer science, chemistry या फिर सांख्यिकी, इनमें से कोई एक विषय जो है गणित के साथ साथ इनमें से भी कोई एक विषय ग्रेजुएशन लेवल पर उसने पढ़ा हुआ हो। ठीक है, ये गणित का अध्यापक बनने की अर्हता है।
विज्ञान का अध्यापक वो बन सकता है, साइंस का टीचर, जिसने जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र, केमिस्ट्री में जो है वो तीनों विषयों को इसने ग्रेजुएशन में पढ़ा हो। सोशल साइंस का टीचर वो बन सकता है जिसने इतिहास या फिर भूगोल, ठीक है, इतिहास भूगोल में से कोई एक विषय अनिवार्य है और उसके साथ साथ अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र को कोई एक विषय उसने ग्रेजुएशन में तीनों वर्षों में अवश्य पढ़ा हो। ये बात ध्यान रखने की है, इतिहास भूगोल एक साथ पढ़ा है तो दोनों भी काम करेगा व्यक्ति अगर, लेकिन इतिहास और भूगोल में से कोई एक विषय जरूर होना चाहिए, तभी आप लोग सोशल साइंस के टीचर बन पाओगे। भाषा का टीचर बनना है, जैसे किसी को संस्कृत भाषा का टीचर बनना है तो ग्रेजुएशन लेवल पर जो है तीनों वर्षों में आप लोगों ने संस्कृत पढ़ी हुई हो। और इसी के साथ साथ इलेवेंथ ट्वेल्थ का जो टीचर बनेगा, अध्यापक जो होगा, उसके लिए कुछ अलाइड सब्जेक्ट भी बताए गए हैं। मतलब फिजिक्स का टीचर बनना है तो केवल फिजिक्स में ही डिग्री जरूरी नहीं है, फिजिक्स के अतिरिक्त आप लोगों ने कोई इलेक्ट्रॉनिक्स में किया हुआ है, अप्लाइड फिजिक्स में किया हुआ है, न्यूक्लियर फिजिक्स में किया हुआ है, ये जो सब ब्रांचेज होती हैं इसकी फिजिक्स की, इनमें से किसी भी ब्रांच में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो तो आप एलिजिबल हैं। केमिस्ट्री में केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स में अप्लाइड इकोनॉमिक्स है या बिजनेस इकोनॉमिक्स है, इनमें से आपने किसी ने भी किसी में भी किया हुआ। बायोलॉजी में बॉटनी है, जूलॉजी है, लाइफ साइंस है, बायो साइंस है, बहुत सारे विषय बता दिए, इनमें से किसी एक विषय में आप लोगों ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो तो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के जो है टीचर बन सकते हैं। यहाँ एक बात ध्यान रखने की है कि जो वाणिज्य संकाय अकाउंटेंसी जो है, इसके लिए कॉमर्स के लिए बताया गया है कि कॉमर्स का इलेवेंथ ट्वेल्थ का अध्यापक वो हो सकता है जो जिसने यहाँ पर तीन तरह के विषय होंगे, ईपीएस आप लोगों का उद्यमिता, अकाउंटेंसी लेखाशास्त्र और बिजनेस स्टडी, इन तीन विषयों में नियुक्ति की जाएगी, तो आप इनके आधार पर आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब मैं बात करूं, मैंने अभी तक बात की आप लोगों को नाइन्थ टेंथ की, इलेवेंथ ट्वेल्थ की। अब मैं बात करता हूं कि कक्षा एक से पांच तक के लिए जो प्राइमरी टीचर होता है वो कौन बन पाएगा, तो उसके लिए नियम निर्धारित किया गया कि 50% अंकों के साथ आप लोगों ने सीनियर सेकेंडरी किया हुआ हो, ट्वेल्थ के बाद आप लोगों ने दो वर्षीय डिप्लोमा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में, प्राइमरी जो एलिमेंट्री एजुकेशन है उसमें आप लोगों ने डिप्लोमा किया हो कोई भी, तो आप लोग आवेदन कर पाओगे। ठीक है, ये कॉमन जो है यहाँ पर एक से पांच तक के अध्यापक प्राइमरी टीचर बनने के लिए जो एलिजिबिलिटी दी है इन्होंने वो है। और इसके अतिरिक्त आप लोगों को इस पर थोड़ा सा और विस्तार से चर्चा करेंगे हम अलग से एक वीडियो में, प्राइमरी टीचर के लिए क्या एलिजिबिलिटी अलग से आप लोगों को विशेष क्या प्रावधान है वो उन पर मैं अलग से चर्चा करूंगा, थोड़ा सा लंबा है ये। लेकिन आप लोगों को विद्यालय अध्यापक जो छह से आठ वाला होगा, अब जो चौथी तरह का अध्यापक है सिक्स क्लास से एट्थ क्लास तक जो है, उसमें यहाँ पर इन्होंने बताया कि गणित और साइंस का विद्यालय अध्यापक एक होगा, दूसरा अध्यापक सोशल साइंस के लिए होगा और तीसरा किसी लैंग्वेज का टीचर होगा। तो कौन कौन क्या क्या एलिजिबिलिटी है उसके लिए बता दिया कि छह से आठ में अगर आप लोगों को अध्यापक बनना है तो ग्रेजुएशन आप लोगों ने किया हुआ हो और एलिमेंट्री एजुकेशन में आप लोगों का दो वर्ष का डिप्लोमा हो आपका, ठीक है, ये आप लोगों की न्यूनतम अर्हता है। या फिर आप लोगों को अगर आपने एलिमेंट्री स्नातक और एलिमेंट्री एजुकेशन वाला जो है, या फिर आप लोगों को कहा गया कि कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ ग्रेजुएशन किया हो और बीएड भी अगर आप लोगों ने किया हुआ है तो फिर आप लोग इसमें एलिजिबल हो।
ये हुआ आप लोगों का 6 से 8 के लिए। और यहाँ विशेष अध्यापक के लिए मैं बात कर चुका था इलेवेंथ ट्वेल्थ का और नाइन्थ टेंथ का। अब विशेष अध्यापक 1 से 5 के लिए इन्होंने बताया कि विशेष अध्यापक वो होगा वो जो 50% अंक उसके होने चाहिए सीनियर सेकेंडरी में, ट्वेल्थ में, और लेकिन उसके साथ साथ पुनर्वास परिषद से जो विशेष शिक्षा का जो डीएलएड होता है उसमें आप लोगों ने डीएलएड जो है विशेष शिक्षा के साथ किया हुआ हो तो आप लोग इसमें अध्यापक बन पाओगे। ठीक है, तो अवश्य जो आप लोगों का विशेष विद्यालय 6 से 8 तक का है, विशेष विद्यालय 6 से 8 तक के लिए वही भारतीय पुनर्वास परिषद से आप लोगों ने बीएड के साथ साथ बीएड किया हुआ हो, ग्रेजुएशन आप लोगों का 50% अंकों के साथ हो तो आप लोग अध्यापक बन पाओगे। ये मेरी ओर से सामान्य जानकारी हुई। बाकी की आप लोगों को यहाँ स्पष्टीकरण क्या क्या है, बहुत कॉमन सी बातें हैं। तो अभी आप लोगों को ये देखो, मैंने आप लोगों को बताया था कि 19 मई को ये जारी हुआ था और आप लोगों को शिक्षा विभाग के द्वारा ये पूरी की पूरी नियमावली जारी की गई है। आप लोगों का इस नियमावली के विषय में कोई भी प्रश्न हो आप लोग कमेंट करके मुझे अवश्य बताना, मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बना करके आपका और भी कोई डाउट है उसको क्लियर करेंगे। ठीक है, तो बने रहिएगा teachers adda के यूट्यूब मंच पर। और आप लोगों के लिए क्लासेस शुरू कर दी गई हैं। teachers adda पर शाम को आप लोगों को क्लास होती है और आपके विशेष विषय के लिए जो है टीजीटी पीजीटी अड्डा 24/7 पर हमारी क्लासेस होती है, देखना ना भूलिएगा। अड्डा 24/7 के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नमस्ते।